आजकल दिवाली पर hindustan का हिंदू मिठाई से अधिक प्रोपेगेंडा का सेवन कर लेता है और ये प्रोपेगेंडा आपको जितना बीमार, बहुत बीमार टार कर सकता था, उससे भी अधिक बीमार कर सकता है। और भाई बीमार को मर्ज की दवा देनी चाहिए। अब ये मैं नहीं कह रहा हूँ, राहत इंदौरी साहब ने ये बात कही थी, तो बीमार को मर्ज की दवा दिए भी देते हैं। और ये वर्ष भी हर वर्ष की तरह कुछ अलग नहीं था। दिवाली आने की बस आहट भर थी कि ब्रांड्स निकल पड़े अपने अपने प्रोपेगेंडा को लेकर। फैब INDIA ने अपनी सो कॉल्ड दिवाली कलेक्शन निकाली और पूरी एड में कहीं दिवाली नहीं लिखा, ऊपर से भारतीय संस्कृति को श्रद्धांजलि भी दे दी और उसे नाम दिया जश्न रिवाज। पब्लिक को ये एड समझ नहीं आई और उन्होंने फैब INDIA को मिडल ए फिंगर दिखा दी और प्रोपेगेंडा के अगेंस्ट लोग उठ खड़े हुए और फैब INDIA ने डिलीट ए ट्वीट कर दिया। और मतलब पगले मुगले आजम एनडीटीवी को इस पर लगा कि केवल भाजपा के लोगों ने विरोध किया है। ये मैडम कह रही थी कि एक व्यक्ति दिखा दो जो फैब INDIA के अगेंस्ट खड़ा हो। मैंने कहा एक तो मैं ही हूं, बाकी आप नीचे कमेंट कर कर एनडीटीवी को अवश्य बताएं कि कितने लोग अगेंस्ट हैं।
I have seen the comments being made by many uh, different, uh, you know, uh, people who are in the society. They didn't like the, you know, the kind of ad it was made.
Give me one comment which is not BJP and people did not like it.
अब एक और सारी पब्लिसिटी शाहरुख खान लूट रहे थे, तो आमिर ने कहा कि भाई मैं कैसे पीछे रह सकता हूं। भाई ने सीए टायर के साथ मिलकर एक ऐड कर दी और भाई ने कहा कि हम दिवाली पर पटाखे फोड़ेंगे। ऐड बीच में पॉज करके आंसू पूछे भाई मैंने, और मैंने कहा कि भाई ऐसा क्या हो गया, इतना हृदय परिवर्तन कैसे। फिर आगे ऐड चलाई तो पता चला कि ज्ञान तो आगे पेला गया है और कहा गया है कि रोड पर पटाखे मत चलाओ, चलाने हैं तो अंदर चलाओ। फिर मैंने ऐसे ही अखियों के झरोखे से दीवार के झरोखे में देखा तो मुझे कुछ ये मंजर दिखाई दिया। अब इस पर फाजलपुरिया इन द हाउस ने एक पैरोडी एड भी बना दी, वो देखिए।
रोड गाड़ी चलाने के लिए, पटाखे चलाने के लिए नहीं।
मटन चिकन बिरयानी की दावत चाहिए? हाँ। तो नमाज घर पे पढ़नी होगी, मस्जिद में पढ़नी होगी, रोड पर नहीं। रोड गाड़ियां चलाने के लिए है, नमाज पढ़ने के लिए नहीं।
एक दिन हम ऐसे समझदार होंगे, पर तब तक के लिए स्विच टू सीएट सिक्योरा ड्राइव।
अब आप इन्हें नमाजोफोबिक, इस्लामोफोबिक कह लो, भाई ने तो बना दी पैरोडी। तो बात करेंगे कि नमाज ऑन रोड के बारे में बात करेंगे, हिंदू फेस्टिवल पे होते हुए प्रोपेगेंडा के बारे में। आप हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए aaj ki taza khabar।
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
तो जी पुरानी कहावत है, आई तीज बिखेर गई बीज, आई होली भर गई झोली। यानी भारत में तीज के बाद हिंदू त्यौहार शुरू होते हैं और होली पर हमारे जो त्यौहार हैं वो समाप्त हो जाते हैं अगली तीज आने तक। तो तीज से शुरू करते हैं। तीज आती है तो भारत में जर्नलिस्ट उसे टॉयलेट में रख देती हैं। गणेश चतुर्थी आती है उसके बाद तो विसर्जन से पानी दूषित हो जाता है। जन्माष्टमी पर दही हांडी से दुर्घटनाएं हो जाती हैं। पीटा वालों को लगता है कि घी नहीं खाना चाहिए, गाय को भैंस को बड़ा दुख पहुंचता है। फिर उसके बाद जलीकट्टू आता है, जलीकट्टू में तो पशुओं पर अत्याचार होता है। उसके बाद रक्षाबंधन और करवा चौथ में पेट्रियार्की आ जाती है। वहीं पीटा रक्षाबंधन पर लेदर की राखी मत पहनो के बैनर लगवाकर आपके त्योहार की छीछा लेदर कर देती है, जबकि आप खुद सोच में पड़े रहते हो, साला लेदर की राखी कब पहनी थी मैंने। नवरात्रों में ये प्रोपेगेंडा चलाया जाता है और डांडिया को तो इन्होंने सेक्स फेस्टिवल के रूप में कुछ बना दिया है और कॉन्डम बेचने के लिए डांडिया को दिखाया जाता है। दिवाली पर वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, रोड पे एक्सीडेंट सब हो जाते हैं। होली पर बच्चा यदि गुब्बारा मार दे तो उसको टेररिस्ट बोल दिया जाता है और होली तो बेसिकली त्योहार केवल लड़कियों को छेड़ने के लिए ही है इनके अनुसार। आप कोई त्योहार बोलो उसका एक प्रोपेगेंडा तैयार खड़ा मिलता है। वहीं दूसरी ओर ईद हो या क्रिसमस हो, केवल इन प्रोपेगेंडिस्ट्स की ओर से केवल खुशियां ही बांटी जाती हैं। इस बार दिवाली पर कोहली से लेकर फैब INDIA से लेकर Aamir Khan Ceat तक सभी ने प्रोपेगेंडा बिखेरा है। अब पिछले कुछ समय से भारत में प्रतिकार हो रहा है। ये प्रतिवर्ष प्रोपेगेंडा करते हैं और उस प्रोपेगेंडा के अगेंस्ट लोग उठ खड़े होते हैं। Aamir Khan ने इस वर्ष एड बनाई तो फाजलपुरिया ने काउंटर एड बनाकर पूछ लिया, भाई नमाज Roads पर क्यों हो रही हैं, ऐसी भी एड बनाओ ना। उधर से गुरुग्राम के सेक्टर सैंतालीस में हिंदू पिछले डेढ़ माह से प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि सड़कों पर नमाज क्यों पढ़ी जा रही है। पहले पहल जब सेक्टर सैंतालीस के लोग प्रोटेस्ट करने आए तो पुलिस ने प्रोटेस्ट करते लोगों को ही गलत बताया और कहा, और नमाज पढ़ते लोगों को कहा, करो सड़क जाम करो, तुम्हारे लिए ही बनवाई है सड़क, तुम्हारा भी तो टैक्स शामिल है इस रोड में, हिंदुओं का ही अकेला टैक्स थोड़ी है। ठीक बात है जी। अब पिछले डेढ़ माह से गुड़गांवा के रेजिडेंट्स जो हैं वो धरना कर रहे हैं शांति से, और हमें बताया जा रहा था कि जो भी भारत में प्रोटेस्ट करता है केवल प्रोटेस्ट करने वाला ही सही होता है, लेकिन इस बार प्रोटेस्ट करने वाला सही नहीं था इन लोगों के हिसाब से। आज जब हिंदुओं ने गुरुग्राम में प्रोटेस्ट किया तो उसके बाद स्वरा भास्कर ने कहा कि इसके बाद मुझे हिंदू होने पर शर्म आ रही है, ये ट्वीट कर दिया भाई। अब इनका भी क्या है कि इनको भी हर थोड़े बहुत दिनों में हिंदू होने पर शर्म आ ही जाती है। उधर से राणा अयूब का ये वाला ट्वीट था, फिर उसके बाद इन मैडम ने पहले गणपति पर ये किया, फिर विश्वकर्मा जयंती पर ये किया, और उसके बाद अब कह रही हैं कि सड़कों पर, हैं, सड़कों पर नमाज नहीं पढ़ने देंगे। ऐसे कैसे? इस्लामोफोबिया है ये, इस्लामोफोबिया, फासिज्म। अब भाई इनको पकड़ पकड़ कर हम एक्सपोज कर देते हैं तो इन्हें भारत में फासिज्म और इस्लामोफोबिया दोनों ही बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। पर सबसे बड़ा प्रश्न ये कि सड़कों पर ही नमाज क्यों पढ़ी जाती है, तो इसके लिए चलते हैं अगले अध्याय पर। तो भारत के रिसोर्सेज पर प्रथम अधिकार मुस्लिम समाज का है, ऐसा भारत के पूर्व प्रधानमंत्री ने कहा था। तो भाई इन्होंने इसको लिटरली ले लिया। अमिताभ ने जुम्मा को पूछा था कि चुम्मा दे दे, तो जुम्मा ने अमिताभ को बोला कि जुम्मे को चुम्मा दूंगी, क्योंकि जुम्मा को पता था साला जाम में फंस जाएगा, सड़कों पर नमाज हो रही होगी, आ नहीं पाएगा। तो जुम्मे का दिन सोची समझी साजिश थी। और ऐसा नहीं है कि जुम्मा की लोकेशन चेंज करने से कुछ हो जाएगा, ये प्रॉब्लम केवल भारत में नहीं है, ऑलमोस्ट हर देश में जहां पर मुस्लिम समाज की पॉपुलेशन है वहां पर सड़कों पर नमाज पढ़ी जा रही है। अब भारत में इसके विरुद्ध वाणी उठी तो बताया गया कि देश में मुस्लिम समाज की संख्या जो है ना वो बहुत अधिक है, पॉपुलेशन अधिक है और मस्जिदों की संख्या कम है, तो क्या करें, इसलिए मासूम लोगों को सड़कों पर नमाज पढ़नी पड़ रही है। ये सुनकर लगेगा कि भाई जेन्युइन प्रॉब्लम है, तो इस पर आगे खोज शुरू करते हैं तो पता चलता है कि मुस्लिम वक्फ बोर्ड के पास भारत के अंदर 6.1 लाख की भूमि पड़ी है और ये भूमि इतनी है कि मुस्लिम समाज के मर्दों को सरलता से अकोमोडेट कर ले। अब औरतों को तो हक वैसे भी नहीं है ना कि मस्जिद में जाएं और वहां पर नमाज पढ़ें या फिर बाहर निकलकर नमाज पढ़ें। फिर चाहे मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड कितना ही कह ले कि नहीं नहीं औरतें परमिटेड हैं, आ सकती हैं, लेकिन आज तक किसी ने औरतों को मस्जिद में जाते नहीं देखा। बड़ी मिन्नतों के बाद जयपुर की एक मस्जिद ने अलाउ किया। अब भाई अगर महिलाएं बिना बाहर निकले नमाज कर पा रही हैं तो भाई मर्द ऐसा क्यों नहीं कर पा रहे? महिलाएं भी तो 5 बार नमाज कर रही हैं, महिलाएं भी तो जॉब्स कर रही हैं। और सबसे बड़ा प्रश्न अभी भी यही कि वक्फ बोर्ड के पास इतनी भूमि है तो उसमें अरेंजमेंट क्यों नहीं की जा रही? तो जी वक्फ बोर्ड लगा हुआ है पैसे कमाने में, वो भी इलीगली। वक्फ बोर्ड के पास जो भूमि है वो उसे बेच या किराए पर नहीं चढ़ा सकता, लेकिन वक्फ बोर्ड खुले में ऐसा कर रहा है। तो वक्फ बोर्ड को क्या पड़ी है इनके अकोमोडेशन की? और आप इसी प्रकार से सड़कों पर, पार्कों में नमाज पढ़ते हो, फिर उन्हीं पार्क्स में बाउंड्री शुरू हो जाती हैं, फिर वही पार्क मज़ार या मस्जिद बन जाते हैं। साइड में आप देख भी रहे होगे। फ्लाईओवर तक के ऊपर मज़ार मिलती है। केवल राजस्थान राजस्थान के अंदर अट्ठावन हजार से अधिक इलीगल अकोमोडेशंस मिलती हैं। इसमें हिंदुओं द्वारा अधिकृत भूमि भी है। रेलवे के अंदर 170 रिलीजियस इलीगल स्ट्रक्चर हैं। अब प्रश्न ये कि क्या इस्लामिक देशों में भी सड़कों पर नमाज पढ़ी जा रही है? तो उसके लिए चलते हैं अगले अध्याय पर। तो जी यूएई में बीस हजार रुपए का फाइन भरना पड़ता है यदि आप सड़कों पर नमाज पढ़ें, पर भारत में इसे अधिकार समझा जाता है और ये विचित्र दृश्य अनेकों देशों में देखने को मिलते हैं। अभी इसे ग्लोबल प्रॉब्लम के रूप में नहीं देखा जा रहा है, लेकिन यदि ये इसी प्रकार से चलता रहा तो कुछ समय में ग्लोबल प्रॉब्लम बनकर उभरेगी। और यूएई में ये कानून यह कहकर बनाया गया है कि सड़कें परिवहन के लिए हैं। आशान्वित हूं कि भारत में भी सड़कें परिवहन के लिए ही बनी होंगी। हाँ, ईद या मुहर्रम है या अन्य त्यौहार हैं, उस पर आप सड़कों पर प्रोसेशन निकालिए, समझ में आता है, लेकिन प्रत्येक सप्ताह आपका त्योहार बने और सड़कें ब्लॉक हो जाएं तो वो शायद सही नहीं है। आशान्वित हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपको अगर वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, भूकाल फैक्ट्री से मर्चेंडाइज लें और साथ साथ Patreon डॉट कॉम पर ज्वाइन बटन के थ्रू आप सपोर्ट कर सकते हैं। सभी के लिंक्स पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। आप देख रहे हैं aaj ki taza khabar। जय हिंद, जय भारत।